टीम इंडिया का अगला मिशन टी वर्ल्ड कप है, जो अगले साल 3 जून से लेकर 30 जून तक वेस्टइंडीज और अमेरिका की धरती पर खेला जाएगा। अब ऐसे में कई लोगों के मन में बड़ा सवाल है कि क्या उस टी वर्ल्ड कप में रोहित और virat kohli खेलेंगे या फिर नहीं खेलेंगे। यह सवाल इसलिए बड़ा हो गया है क्योंकि virat kohli और रोहित को साउथ कोरिया के खिलाफ व्हाइट बॉल क्रिकेट से आराम मांगा है। हालांकि दोनों खिलाड़ी टेस्ट सीरीज में आपको खेलते हुए दिखाई देंगे। आपको बता दें कि टीम इंडिया को टी वर्ल्ड कप से पहले सिर्फ 6 टी मैच खेलने हैं, जिसमें पहले 3 टी मैचों की सीरीज साउथ कोरिया के खिलाफ होनी है और उसके बाद फिर टीम इंडिया अफगानिस्तान के साथ 3 टी मैचों की सीरीज खेलेगी। तो चलिए हम आपको इस वीडियो में बताते हैं कि virat kohli और रोहित को टीम इंडिया के लिए टी वर्ल्ड कप क्यों खेलना जरूरी है। बात अगर virat kohli की की जाए तो पहली बात तो यह है कि virat kohli के पास टी फॉर्मेट का अच्छा खासा अनुभव है। उन्होंने टी फॉर्मेट में टीम इंडिया के लिए 115 टी मैच खेले हैं और उसमें उन्होंने करीब बावन की औसत से 4008 रन बनाए हैं, जिसमें एक हंड्रेड है और सैंतीस हाफ सेंचुरी हैं। इतना ही नहीं, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल फॉर्मेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कोई हैं तो वो virat kohli हैं। इसके अलावा विराट ने आईपीएल के पिछले सीजन में दमदार पारियां खेली और जरूरत पड़ने पर वो ओपन भी कर सकते हैं। अभी हाल ही में हुए वनडे वर्ल्ड कप 2023 में विराट के बल्ले ने खूब धूम मचाई थी। उन्होंने 11 मैचों में सात सौ पैंसठ रन बनाए थे। इतना ही नहीं, वर्ल्ड कप के दौरान विराट ने वनडे में एक और खास कीर्तिमान अपने नाम किया था और वो था वनडे में 50 शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी बने थे। वैसे virat kohli बड़े मैचों के बड़े प्लेयर हैं। कई बार उन्होंने टीम इंडिया के लिए टफ टफ सिचुएशंस में आकर मैच जिताए हैं, तो ऐसे में उनका टी ट्वेंटी में होना टीम के लिए काफी फायदेमंद रहेगा। वहीं टीम इंडिया के हिटमैन यानी कि रोहित की बात की जाए तो उन्होंने वनडे वर्ल्ड कप में शानदार शुरुआत दी थी। टीम इंडिया के लिए हर बार वो अटैकिंग क्रिकेट खेलना उनकी अच्छी पहचान बन गई है। रोहित ने भी खेले 148 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचों में तकरीबन 31 की औसत से और एक सौ उनतालीस की स्ट्राइक रेट से तीन हजार आठ सौ तिरपन रन बनाए हैं। वर्ल्ड कप वेस्टइंडीज में होना है, जहां पिचें काफी बदल गई हैं और मुश्किल भी हैं, तो ऐसे में वर्ल्ड कप के लिए आपको अनुभव खिलाड़ी का होना बेहद जरूरी है। वहीं टीम इंडिया के पूर्व खिलाड़ी गौतम गंभीर ने कहा, देखिए ये सब कुछ फॉर्म के ऊपर डिपेंड करता है। अच्छी बात यह है कि T twenty world cup IPL के बाद होना है। 100% अगर वो अच्छे फॉर्म में है तो उन्हें वर्ल्ड कप का हिस्सा होना चाहिए। मेरे लिए फॉर्म इंपॉर्टेंट है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए आप उन खिलाड़ियों को लेना चाहते हैं जो वास्तव में अच्छी फॉर्म में हैं। अगर रोहित और विराट अच्छी फॉर्म में हैं तो उन्हें डेफिनेटली वर्ल्ड कप के लिए चुना जाना चाहिए।